हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग class 6 Bhugol का chapter 8 पढ़ेंगे, ठीक है, जिसमें हम लोग को पढ़ना है hamara rajya bihar. तो इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे बच्चों, अपने राज्य बिहार के बारे में पढ़ेंगे और हम लोग देखेंगे कि बिहार की क्या खासियत है, बिहार कहाँ पे स्थित है और साथ ही साथ बिहार की जलवायु, बिहार की मिट्टियाँ, बिहार के लोग क्या-क्या काम करते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे कृषि का क्या हालात है और रोजगार के क्या व्यवस्थाएं हैं, यहाँ की जनसंख्या कितनी है, यहाँ पे वन कितने हैं, यानी कि बी-, ओवरऑल बिहार के बारे में जितने भी, अ, जानकारियाँ हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो आइए इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले बच्चों, अगर मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे शुरुआत करने से पहले बच्चों, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, उनको देख लेते हैं वो कौन-कौन से पॉइंट्स हैं। तो पहला जो पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है कि बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में, पश्चिम चंपारण जिला जो है बिहार का, कि गौनाहा कन्या मध्य विद्यालय में कई छात्राएं प्रतिदिन नेपाल से पढ़ने आती है, ठीक है। पहला एक बात आपको बस ऐसे सुनना है, बस आपको सुनते जाना है और देखते जाना है क्या है। पहला बात क्या कर रहे हैं कि च-, पश्चिम चंपारण जिले में एक क्या है, सरकारी स्कूल है, उसमें नेपाल से भी कुछ बच्चियां जो है वो पढ़ने के लिए आती हैं, एक बात हो गया। दूसरा क्या है कि उत्तर प्रदेश से आने वाली गाड़ियों की जांच राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 2 पर कर्मनाशा के निकट की जाती है, ठीक है। ये एक बात है, मतलब एक कर्मनाशा नदी है और ये हो गया उत्तर प्रदेश से, ये हो गया बिहार, तो यहाँ से जो भी गाड़ियाँ आती है इसको यहाँ पे क्या किया जाता है, चेक किया जाता है। बस आपको इसको सुनते जाना है तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। एक अगला पॉइंट है वो क्या कर रहा है कि बंगाल बंद के कारण पूरब से पटना आने वाली ट्रेनें लेट हो जाती हैं। मतलब बंगाल बंद के कारण, मान लीजिए आपको पता चलेगा कि बंगाल कहाँ पे है, बिहार कहाँ पे है, ठीक है। जैसा कि आपको पता होगा कि बंगाल क्या है, बिहार के पूरब में स्थित है, इसका पड़ोसी राज्य है। तो अगर बंगाल में कोई बंद का आह्वान किया गया, हम लोग जानते हैं ना बिहार बंद, भारत बंद, पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा या फिर कोई भी बड़ा संगठन होता है वो सब क्या करता है, अपनी, अ, बातों को उठाने के लिए लोग बिहार बंद या बंगाल बंद, भारत बंद करवाते हैं। तो उस तरीके से जब बंगाल बंद होता है तो पटना जो आती हैं ट्रेनें बंगाल से होते हुए वो क्या हो जाती हैं, लेट हो जाती हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है कि झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 33 में दरार पड़ने से राजू के जो दादाजी हैं वो पटना नहीं पहुंच सके। इसका क्या मतलब है? ये जितने भी पॉइंट्स आपको बताए गए इससे आपको क्या महसूस हो रहा है? कह रहा है यहाँ पे देखो, आगे जब हम पढ़ेंगे तो क्या पता चलता है कि गुरुजी ने बच्चों के सामने कुछ सवाल रखे और सो-, कहा सोच कर बताइए ऐसा क्यों होता है। मतलब ये जो यहाँ पे जो भी पॉइंट्स दिया गया है कि ये गुरुजी पूछे बच्चों से कि अच्छा ये बताइए कि कोई भी बंगाल बंद के कारण जो ट्रेनें पूरब से पटना की ओर आती हैं, मतलब बंगाल से जो पटना आती हैं वो लेट क्यों हो जाती हैं, या फिर जो कर्म उत्तर प्रदेश की जो, अ, उत्तर प्रदेश से जो गाड़ियां आती हैं बिहार में उसको कर्मनाशा नदी के पास चेक किया जाता है, ऐसा क्यों है? या फिर जो पश्चिम चंपारण है जहाँ पे एक सरकारी स्कूल है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा जो चलाई जाती है, वहाँ पे नेपाल की कुछ बच्चियाँ पढ़ने के लिए बिहार में आती हैं, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों होता है, क्या कारण है? ठीक है, तो इसको समझने का प्रयास करते हैं कि ऐसा क्यों होता है। ठीक है बच्चों, तो देखो क्या करें यहाँ पे कि उन्होंने पुनः कहा, अब आइए जरा भारत के इस नक्शे में अपने प्रदेश बिहार को ढूंढे। यह पूर्वी भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य है जो पूरब से पश्चिम तक, यानी कि जो पूरब से पश्चिम तक कितना किलोमीटर है, तो चार सौ तिरासी किलोमीटर है। कितना किलोमीटर है बच्चों? चार सौ तिरासी किलोमीटर। और दक्षिण से पश्चिम कितना है? तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर। तो अगर आप इंडिया के मैप पे देखिएगा तो बिहार आपको कहाँ देखने को मिलेगा? यहाँ पे ये जो ग्रीन वाला पार्ट है ये क्या है? हमारा बिहार है। ठीक है, हमारा जो राज्य बिहार है वो कहाँ पे है? इस यहाँ पर, यहाँ पर है। तो ये पूरा का पूरा जो ये जो मैप दिख रहा है वो किसका मैप है? इंडिया का मैप है, भारत का नक्शा है। ठीक है, और भारत के नक्शे में बिहार कहाँ पे है? तो आपको पूर्वी हिस्से में, उत्तर पूर्वी हिस्से में दिखाई देगा। अगर हम भारत को चार भागों में बांटते हैं, ठीक है, तब आपको मैप जो है वो आसानी से समझ में आएगा, तब पता चलेगा कि भारत, बिहार जो है वो भारत के कौन से हिस्से में है। तो अगर आधा आधा डिवाइड करते तो नीचे वाला पार्ट क्या हो गया? दक्षिणी हो गया, और ऊपर वाला उत्तरी हो गया। ठीक है, और इसको ऐसे ऐसे करते हैं तो ये वाला जो पार्ट होता है ये वेस्ट कहलाता है और ये वाला क्या कहलाता है? ईस्ट कहलाता है। तो भारत जो है वो किस हिस्से में है? भारत, सॉरी, बिहार जो है वो भारत के किस हिस्से में है? तो उत्तर पूर्वी हिस्से में है। कहाँ पे है? उत्तर पूर्वी हिस्से में। तो हम लोग, हम लोग कह सकते हैं कि हमारा, हम, हम लोग कहाँ रहते हैं? तो भारत के उत्तर पूर्वी हिस्से में रहते हैं, नॉर्थ ईस्ट पार्ट में रहते हैं। हम लोग कहाँ रहते हैं? भारत के नॉर्थ ईस्ट हिस्से में हम लोग रहते हैं। जो बिहार है वो कहाँ पे? भारत के उत्तर पूर्वी हिस्से में है। ठीक है, ये आपको पता चल गया। उसके बाद अगर हम बिहार को देखें तो बिहार को यहां से अगर पश्चिम से पूरब की लंबाई अगर नापते हैं तो कितना आता है? चार सौ तिरासी किलोमीटर आता है। कितना आता है बच्चों? चार सौ तिरासी किलोमीटर। तो बिहार की लंबाई कितनी है? वो अगर पश्चिम से पूरब की ओर बिहार की लंबाई मापते हैं तो कितना है? चार सौ तिरासी किलोमीटर। वही अगर देखें उत्तर से, उत्तर से दक्षिण की ओर इसकी लंबाई कितनी है तो तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर है। कितना है बच्चों? तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर है। ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए कि अगर बिहार का पूछा जाए, आप, आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि बिहार की पश्चिम से पूरब की लंबाई कितनी है, तो पश्चिम से, पश्चिम से पूरब की लंबाई जो है वो कितनी है? चार सौ तिरासी किलोमीटर। कितना है? चार सौ तिरासी। और वही अगर बात करें उत्तर से दक्षिण की ओर तो तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर है। ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, इतनी लंबाई और इसकी चौड़ाई है। ठीक है, अब क्या करें यहाँ पे कि हम अक्सर अप, अपने आसपास के घरों में खेलने या किसी, किसी काम से आते जाते हैं, ऐसे घर हमारे क्या कहलाते हैं? पड़ोसी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बच्चों? तो यहाँ पे आपको बताने का प्रयास किया गया है कि पड़ोसी का मतलब क्या होता है। पड़ोसी का मतलब होता है कि जो हमारे आसपास रहते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? पड़ोसी। जैसे ये हमारा घर हो गया, एक एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं कि ये क्या है, हमारा घर है, इसके बगल में भी बहुत सारे घर बने हुए हैं। तो ये सब आसपास हमारे घरों के जो आसपास के घर बने हुए हैं और जो लोग रहते हैं उनको क्या बोलते हैं? पड़ोसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पड़ोसी, मतलब जो हमारे आसपास रहते हैं उनको क्या बोलते हैं? पड़ोसी। तो ये तो हो गया घर की बात। अब वही अगर बात करें राज्य की, तो हमारा जो राज्य बिहार है उसके बगल में जो राज्य है वो हमारा क्या कहलाएगा? पड़ोसी कहलाएगा। क्या कहलाएगा बच्चों? वो पड़ोसी कहलाएगा। तो हम लोग देखते हैं कि हमारे राज्य के पड़ोसी कौन-कौन से राज्य हैं और कौन-कौन लोग हैं जो हमारे पड़ोसी कहलाएंगे। तो देखो क्या करा है कि जैसे हमारे पड़ोसी एक दूसरे के काम आते हैं, ठीक उसी पर उसी प्रकार से जैसे हम उनसे क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं, ठीक वैसे ही हमारे पड़ोसी राज्य भी एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। वही अगर देख ले कि बिहार के बिहार के आसपास में कौन लोग हैं, कौन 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 से राज्य हैं और कौन कौन से देश है बिहार के हिस्से, बिहार के पड़ोसी कौन कौन से कहलाएंगे। तो देखो यहाँ पे अगर हम बिहार के उत्तर वाले पार्ट में देखें तो ये ये तो भारत हो गया, ठीक है, ये भारत है और भारत के बगल में एक देश है जिसका क्या नाम है, नेपाल। यहाँ पे आपको नेपाल दिखाई देगा। ये जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये नेपाल का हिस्सा है। और नेपाल क्या है, एक अलग देश है, ठीक है, नेपाल क्या है, एक अलग देश है। जैसे भारत एक देश है, हम लोग का देश भारत है, ठीक उसी प्रकार से भारत के पड़ोस में एक दूसरा देश है जिसका क्या नाम है, नेपाल। तो नेपाल का जो सीमा है वो किससे लगता है, बिहार से लगता है। किससे लगता है बच्चों, बिहार से। तो हम बोल सकते हैं कि बिहार के उत्तर में क्या है, तो बिहार के उत्तर में नेपाल है और नेपाल क्या है, एक देश है, ठीक है। जैसे भारत देश है, ठीक उसी प्रकार से नेपाल भी क्या है, एक देश है। तो भारत का पड़ोसी जो है उत्तर में कौन है, नेपाल है, ठीक है। वही अगर बात करें पश्चिम में देखें, बिहार के पश्चिम वाले हिस्से में कौन है, तो बिहार के पश्चिम में है उत्तर प्रदेश है। कौन है, उत्तर प्रदेश। तो हमारा जो पड़ोसी है पश्चिम में वो कौन है, उत्तर प्रदेश है, ये आपको पता होना चाहिए। तो बिहार के उत्तर में कौन सा राज्य है, तो उत्तर प्रदेश हमारा पड़ोसी होगा। वही अगर बात करें पूरब की, तो ये पूरब में आपको बंगाल दिखाई देगा, पश्चिम बंगाल। कौन है, पश्चिम बंगाल। तो बिहार के पूरब में हमारा पड़ोसी कौन होगा, तो हमारा पड़ोसी है पश्चिम बंगाल, ये आपको पता होना चाहिए। वही अगर बात करें दक्षिण की, तो बिहार के दक्षिण में कौन है, झारखंड है। कौन है, झारखंड है। तो बिहार का जो चौहद्दी है वो आपको याद हो गया कौन कौन। अगर बात करें उत्तर में, तो उत्तर में क्या है, नेपाल। पश्चिम में क्या है, उत्तर में नेपाल है, दक्षिण में क्या है, झारखंड। पूरब में क्या है, पश्चिम बंगाल। और वही अगर बात करें पश्चिम में कौन है, तो पश्चिम में है उत्तर प्रदेश। तो ये हो गया बिहार का चौहद्दी। मतलब हमें पता चल गया कि हमारा पड़ोसी कौन कौन सा है। तो हमारा पड़ोसी कौन है, एक तो नेपाल हो गया जो कि एक देश है। वही अगर बात करें पश्चिम में, तो पश्चिम में उत्तर प्रदेश है। पूरब में वही बात करें तो पश्चिम बंगाल हो गया, और दक्षिण में अगर बात करें तो झारखंड हो गया। तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद बात करें कि अब देखो यहाँ पे ये तो बिहार इतना बड़ा सा राज्य है, इतने बड़े राज्य को अच्छे तरीके से यहाँ पे शासन व्यवस्था चले, जितने भी लोग हैं उनको प्रशासन की सरकार अगर कोई नीतियाँ लाती है और स, मतलब राज्य में शांति व्यवस्था बनी रहे, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, सभी लोग नियमों का पालन करें, ठीक है, और सभी लोगों तक जो सरकार के द्वारा योजनाएं चले चलाई जा रही हैं उनकी उन सभी की सुविधाएं लोगों तक पहुंचे, इसके लिए क्या किया गया है कि राज्य को छोटे छोटे हिस्सों में बांटा गया है।
क्योंकि ये इतना बड़ा राज्य है तो इतने बड़े राज्य को एक तरीके से मतलब शासन करना जो है आसान नहीं था, तो इसको क्या कर दिया गया है, छोटे छोटे हिस्सों में बांटा गया है। और ये छोटा छोटा हिस्सा क्या है, तो अगर ये बिहार राज्य है तो बिहार को अगर छोटे छोटे हिस्सों में बांटा गया तो कौन है, तो पहला अगर बिहार का टुकड़ा किया गया मतलब हिस्सों में बांटा गया तो कौन कौन सा है, तो पहला हिस्सा है वो क्या क्या कहलाता है, प्रमंडल कहलाता है। क्या कहलाता है, प्रमंडल। तो बिहार को कितने प्रमंडलों में बांटा गया है, नौ प्रमंडल में बांटा गया है। कितने प्रमंडलों में बांटा गया है बच्चों, नौ प्रमंडल में। यानी कि अगर बिहार जो एक हमारा राज्य है अगर उस उसको पहले डिवाइड करते तो नौ भागों में डिवाइड करते। कितने भागों में डिवाइड करते बच्चों, नौ भागों में डिवाइड करते हैं। और ये जो नौ पार्ट्स बने ये क्या कहलाएंगे, प्रमंडल कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, प्रमंडल कहलाते हैं। उसके बाद जब ये प्रम, और ये जो नौ प्रमंडल हो गए तो नौ प्रमंडलों में अलग अलग जिले होते हैं और जिलों की संख्या कितनी है, तो अड़तीस है। तो बिहार में कितने जिले हैं, नौ, सॉरी बिहार में कितने जिले हैं, अड़तीस जिले हैं। और बिहार में कितने प्रमंडल हैं, तो नौ प्रमंडल है। ये आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे कि बिहार में प्रमंडलों की संख्या कितनी है, तो नौ है। बिहार में जिलों की संख्या कितनी है, तो अड़तीस है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अब अगर एक जिले को लेते हैं, मान लीजिए ये एक जिला है, तो जिले को छोटे छोटे किसमें बांटा गया, प्रमंड किसमें बांटा गया, अनुमंडलों में बांटा गया है। किसमें बांटा गया है बच्चों, अनुमंडल में बांटा गया है। जैसे एक प्रमंडल हो गया, प्रमंडल के बाद जिला, जिला को किसमें बांटा गया, अनुमंडल में बांटा गया है। और इन अनुमंडलों में कई प्रखंड होते हैं। क्या होते हैं, इन अनुमंडलों में कई प्र, प्र, क्या होते हैं, प्रखंड होते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो क्या है कि पटना एक जिला है और पटना जिला में एक जो अनुमंडल है वो कौन है, दानापुर है। तो दानापुर में बहुत सारे क्या आएंगे, प्रखंड आएंगे। ठीक है, अब देखो क्या करें कि ऐसे प्रखंडों की संख्या कितनी है, पांच सौ चौंतीस है। तो अगर आपसे पूछे कि बिहार में कितने प्रखंड है, तो बिहार में प्रखंडों की संख्या पांच सौ चौंतीस है। कितनी है, पांच सौ चौंतीस प्रखंड है बिहार में। ठीक है, अब क्या करें कि ये प्रखंड कई पंचायतों से मिलकर के बने हैं। ठीक है, आपको पता होगा कि अलग अलग पंचायतों से मिलकर के क्या बनता है, प्रखंड बनता है। और उन प्रखंडों से क्या बनता है, अनुमंडल बनता है। और अनुमंडलों को मिलाकर के क्या बनता है, एक जिला बनता है। और कुछ जिलों को मिलाकर के क्या बनता है, प्रमंडल बनता है। ठीक है, जैसे बिहार में कितने प्रमंडल है, नौ प्रमंडल है। आगे देखते हैं। अब देखो यहाँ तो हमने देख लिया कि बिहार को अलग अलग हिस्सों में क्या किया गया है, बांटा गया है। प्रमंडल हो गया, जिला हो गया, अनुमंडल हो गया, प्रखंड हो गया, पंचायत हो गया। इस तरीके से बिहार को अच्छे तरीके से यहाँ पे शासन व्यवस्था चलाने के लिए छोटे छोटे प्रशासनिक इकाइयों में बांटा गया है बिहार को। अब आगे देखते हैं कि बिहार की जलवायु कैसी है। जैसे हम लोग बिहार में रहते हैं तो हमारा इन्वायरमेंट कैसा है, किस प्रकार के यहाँ जलवायु, यहाँ की जलवायु है, उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले तो बच्चों ये आपको पता होना चाहिए कि जलवायु किसे कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको पता चल रहा होगा दो शब्द मिलकर के बना है, जल और वायु। यहाँ यानी कि यहाँ की जल कैसी है और यहाँ की वायु कैसी है। कहने का मतलब यह हुआ कि यहाँ का इन्वायरमेंट कैसा है। और एक होता है मौसम। आपको दो वर्ड सुनने को मिलेगा, एक सुनने को मिलेगा मौसम और दूसरा सुनने को मिलता है जलवायु। ठीक है, ये मौसम और जलवायु में अंतर क्या होता है, मौसम क्या होता है और जलवायु क्या होता है। तो देखो बच्चों क्या होता है कि जो डे टू डे हमारा जो इन्वायरमेंट है उसमें जो परिवर्तन होता है, मतलब दिन प्रतिदिन जो हमारे जो क्या बोलते हैं पर्यावरण है उसमें जो परिवर्तन होता है उसको क्या बोलते हैं, मौसम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मौसम बोलते हैं, ठीक है। और यही मौसम जो लंबे समय तक बना रहता है उसको क्या बोलते हैं, जलवायु बोलते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे देखें, आज दिन है, ठीक है, मान लीजिए सुबह सुबह जब आप स्कूल जाते हैं तो देखते हैं क्या कि आ, क्या हो रहा है, धूप निकला हुआ है और आप स्कूल जाते हैं, लेकिन जैसे ही गए दोपहर होते होते क्या हो, हो जाती है, बारिश हो जाती है, ठीक है। तो आप कहिएगा क्या कि मौसम चेंज हो गया है, क्या हो गया है, मौसम चेंज हो गया है। तो ये जो मौसम है ना वो छोटे से समय अंतराल के का जो टाइम पीरियड है, मतलब छोटे से समय अंतराल में जो पर्यावरण में जो परिवर्तन होता है उसको क्या बोलते हैं, मौसम बोलते हैं, ठीक है। और मौसम जो है वो डे टू डे चेंज होता है, मतलब दिन प्रतिदिन बदलते रहता है। कभी आपको धूप दिखाई देगा, कभी आपको बादल दिखाई देगा, कभी बारिश हो जाएगा, ठीक है ना, कभी हवाएं चलने लगेंगी। तो मौसम जो होता है ना वो डे टू डे चेंज होता है। लेकिन अगर वही बात करें जलवायु की, तो ये जो मौसम डेली डेली का जो एवरेज टेम्परेचर अगर हम अगर हम निकालें और इसको पूरे साल का देखे निकाल करके देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि एक ऐसा टाइम पीरियड आता है, अगर सोच करके देखो कि नवंबर से लेकर के नवंबर से लेकर के अगर जनवरी फरवरी तक का हम बात करें, फरवरी तक का, तो ये जो टाइम पीरियड है इसमें ज़्यादातर देखा जाता है कि जो मौसम होता है वो कैसा होता है, ठंडा होता है, ठीक है। वही अगर बात करें मार्च अप्रैल आते आते जून जुलाई तक, जून तक आते आते क्या होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी होता है, ठीक है। वही अगर जून के बाद आगे देखिए जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर तक तो क्या होता है, बारिश होता है। तो ये जो एवरेज मतलब लंबे समय तक का जो टाइम पीरियड होता है, अगर उसमें एवरेज को देखें तो वो किस चीज़ को बताता है, वहाँ की जलवायु को बताता है। किस चीज़ को बताता है बच्चों, जलवायु को। मतलब जलवायु जो है वो लंबे टाइम पीरियड के लिए ये बताता है कि वहाँ का मौसम किस प्रकार का रहने वाला है, मतलब लंबे समय तक। तो ये जो बताने वाला है उसको क्या बोलते हैं, जलवायु बोलते हैं। और मौसम क्या होता है, जो डे टू डे चेंज होता है उसको क्या बोलते हैं बच्चों, मौसम बोलते हैं। I hope मौसम और जलवायु का जो कॉन्सेप्ट है ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग देखते हैं कि बिहार की जलवायु कैसी है। तो क्या करें आप बच्चों की बिहार में, बिहार के पूर्व में गर्म और आर्द्र जलवायु एवं पश्चिम में गर्म एवं शुष्क जलवायु मिलती है। अब यहाँ पे आर्द्र, गर्म और आर्द्र जलवायु और गर्म और शुष्क जलवायु कहने का मतलब क्या हुआ, देखो आर्द्र का आर्द्र का मतलब होता है ह्यूमिडिटी। आर्द्र को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, ह्यूमिडिटी बोलते हैं। अब ये ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है, ठीक है, ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है, ह्यूमिडिटी का मतलब होता है आर्द्रता। आर्द्रता कहने का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए ये समुद्र है, ठीक है, समुद्र है, बिहार को हम अगर यहाँ पे देखें, अगर यहाँ पे बिहार मतलब भारत के नक्शे में देख लेते हैं आप बिहार को। आपको यहाँ पे क्या बताने का प्रयास किया गया है कि पूर्व का जो जलवायु होता है वो कैसा होता है, आर्द्र और गर्म होता है, गर्म और आर्द्र होता है। तो यहाँ पे देखो ये ब्लू वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये सब क्या है, पानी है। क्या है ये, इसको क्या बोलते हैं, बे ऑफ बंगाल बोलते हैं ना, बंगाल की खाड़ी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो बिहार के पूरब में, तो पूरब वाला हिस्सा ये हुआ, तो बिहार के अगर इसको आधा आधा डिवाइड कर देते तो बिहार का ये वाला जो हिस्सा है इसमें जो जलवायु होता है वो कैसा होता है, गर्म होता है और साथ ही साथ आर्द्र होता है। और पश्चिम वाला जो हिस्सा है ये गर्म तो होता है लेकिन शुष्क होता है। अब ये शुष्क मतलब सूखा, शुष्क कहने का मतलब क्या हुआ, सूखा। और आर्द्र कहने का मतलब क्या हुआ, जिसमें नमी हो। आर्द्र कहने का मतलब क्या हुआ, नमी। अब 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 अगर बात करें कि नमी का मतलब क्या हुआ, तो जैसे देखो जब हम पानी को गर्म करते हैं, जैसे जब गर्मी होती है तो जब पानी गर्म होगा तो भाप बन करके ऊपर निकलेगा। तो यहाँ पे सोच करके देखो कि समुद्र इतना बड़ा है और यहाँ पे अगर गर्मी होगी तो समुद्र का पानी क्या होगा, गर्म होगा, और गर्म होगा तो उससे भाप बनेगा और भाप बन करके कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और ये हवाओं के माध्यम से बिहार का जो पूर्वी हिस्सा है वहां पे ये तो समुद्र के किनारे है, तो ये जो हवाओं में क्या हो जाएगा, आर्द्रता भर जाएगी ना, मतलब वाष्प भर जाएगा, मतलब पानी भर जाएगा। जैसे हम लोग देखते हैं कि जो पूर्वा हवा चलता है, मतलब जो पूर्वा हवा चलता है तो उसमें पसीना बहुत ज़्यादा आता है और साथ ही साथ मतलब कपड़े बहुत देरी से सूखते हैं। क्यों सूखते हैं? क्योंकि पूरब में क्या है, बे ऑफ बंगाल है और बे ऑफ बंगाल से जो आर्द्रता भरी हुई हवाएं हैं वो आती हैं बिहार में, ठीक है। तो ये अपने इन हवाओं में पानी की मात्रा बहुत अधिक होती है, इसीलिए जो कपड़ा है वो ऑलरेडी नहीं सूख पाता है, देरी से सूखता है। वही अगर बात करें तो इस तरह इस तरह से देखते हैं तो बिहार का जो पूर्वी हिस्सा है वो उस, उसमें क्या है कि यहाँ की जलवायु क्या होती है, तो आर्द्रता भरी होती है और साथ ही साथ गर्म होती है। लेकिन ये पश्चिमी हिस्सा आपको दिखाई देगा, तो देखो पश्चिमी हिस्से को अगर हम देखते हैं तो पश्चिम हिस्से में यहाँ पे आपको समुद्र दिखाई देगा, ठीक है। तो <clears throat> अगर ये समुद्र से मान लीजिए यहाँ पे भी गर्मी है तो समुद्र से ये अगर मान लीजिए ये हवाएं चल रही हैं तो कौन सी हवा चलेगी कि बिहार के पास आएगी, तो पछ-, पछुआ हवा चलेगी। जो पश्चिम डायरेक्शन से पूरब डायरेक्शन में चलती है उस हवा को क्या बोलते हैं, पछुआ हवा बोलते हैं, ठीक है। तो अब देखो ये जो पछुआ हवा यहाँ से लेकर के चलती है आर्द्रता, क्योंकि ये समुद्र है, समुद्र से पानी गर्म होगा तो क्या बनेगा, भाप बनेगा, और भाप ये भाप हवाएं लेकर के इधर चलेंगी। तो सोच करके देखो कि इसको कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ रहा है, देख रहे हो यहां से अरब अरेबियन सी से सोच करके देखो कि महाराष्ट्र गुजरात होते हुए ये मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ राजस्थान वाला हिस्सा पंजाब ये होते हुए अगर मान लीजिए ये हवाएं बिहार की तरफ आती है, उत्तर प्रदेश होते हुए जब ये हवाएं बिहार की तरफ आती है तो सोच करके देखो कि यहाँ तो ऑलरेडी मतलब ये सब क्या है, भूमि है, जमीन है। अब ये जो जमीन है तो ये ऑलरेडी गर्म है, गर्मी यहाँ पे पड़ेगी, सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र क्या होगा, गर्म होगा। अब जब गर्मी पड़ेगी, यहाँ की मिट्टी सूखी हुई है, तो ये हवाएं जो अपने साथ अरेबियन सी से क्या लेकर के चली थी, वाष्प लेकर के चली थी। अब जब ये वाष्प लेकर चलेगी तो ये सब क्या कर लेगा, सोख लेगा। पहले ही जो हवाओं में नमी था वो इतने बड़े भूभाग को कवर करते हुए जब चलेगी तो ये पूरा का पूरा वाष्प यहीं पे सोखा जाएगा, तो हवा में बचेगा क्या, नमी एक जरा सा भी नहीं बचेगा। इसीलिए ये जो पछुआ हवा होता है वो क्या करता है, सभी चीज़ों को बहुत जल्दी सुखा देता है। क्यों? क्योंकि इसमें नमी की कमी होती है। नमी की कमी क्यों होती है? क्योंकि इतने बड़े डिस्टेंस को कवर करके बिहार में आती है, ठीक है। इसलिए ये जो पछुआ हवा होता है ये क्या होता है, शुष्क होता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। और पूर्व जो हवा है, पछुआ मतलब पूर्वा जो हवा है वो क्या है कि अपने साथ नज़दीक में बे ऑफ बंगाल है और यहाँ से जो मतलब नमी युक्त हवा लेकर के चलेगी तो इसमें क्या होगा, नमी नमी मौजूद होगा। तो यहाँ से दो चीज़ें कंफर्म हो जाती है। क्या कंफर्म हो जाती है कि बिहार का जो पूर्वी हिस्सा है वहाँ की जो जलवायु होती है वो कैसी होती है, आर्द्र और गर्म होती है। साथ ही साथ अगर पश्चिमी की बात करें तो गर्म और शुष्क जलवायु मिलती है। और क्यों मिलती है हमने आपको बहुत अच्छे तरीके से बहुत ही डिटेल में आपको बता दिया है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। वही अगर बात करें यहाँ की जलवायु क्या है, मानसूनी है। यहाँ की जलवायु कैसी है बच्चों, मानसूनी जलवायु है। अब ये मानसूनी का मतलब क्या हुआ, देखो मानसूनी जलवायु कहने का मतलब क्या हुआ कि एक हवा चलती है, मानसूनी हवा चलती है। मानसूनी हवा में क्या होता है कि मानसून जो है ना वो यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि मानसून जो है ना एक हवा का नाम है जो यहाँ से केरल के तट से होते हुए इस वाले हिस्से में चलती है, ठीक है। और यहाँ पे जो गैरो खासी जयंतिया ये जो हिमालय का जो क्षेत्र है यहाँ पे आती है मेघालय वाले हिस्से में और यहाँ पे टकराती है, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा बड़ा क्या है पहाड़ है, ठीक है, ऊंची ऊंची चोटियां हैं। तो ये हवाएं जब इधर से चलती है ऐसे होते हुए जब यहाँ पे पहुंचती है और यहाँ पे टकरा करके फिर यहाँ से लौटती है तब बिहार पहुंचती है और यहाँ पे भयंकर बारिश होता है, ठीक है। तो ये जो सीजन है ये क्या कहलाता है, मानसूनी सीजन कहलाता है। इसलिए बिहार का जो जलवायु है कैसा है, मानसूनी जलवायु है। तो आपको पता होना चाहिए। अगर आपके क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि बिहार की जलवायु कैसी है तो बिहार की जलवायु जो है वो मानसूनी जलवायु है, ठीक है। आगे देखो यहाँ पे मुख्यतः तीन ऋतु ऋतुएं होती है। ऋतुएं मतलब सीजन, ठीक है। तीन सीजन पाया जाता है, कौन कौन सा, एक ग्रीष्म, दूसरा वर्षा और तीसरा शीत। यानी कि एक गर्मी होता है, एक यहाँ पे वर्षा का मौसम होता है और तीसरा होता है शीत। शीत मतलब ठंड का मौसम होता है, मौसम होता है। तो बिहार में आपको तीन तरीके का सीजन देखने को मिलेगा। पहला कौन, गर्मी, दूसरा बरसात और तीसरा जाड़ा, ठीक है। अब देखो गर्मी का मौसम में क्या क्या होता है उसको थोड़ा समझ लेते हैं। तो देखो बच्चों क्या करा है, गुरुजी जब बच्चों को पढ़ा रहे थे तो क्या पूछे कि कैसे पता चलता है कि गर्मी आ गई है। गुरुजी ने बच्चों को जब पढ़ा रहे थे तो वो पूछे कि अच्छा बच्चों ये बताओ कि हमें कैसे पता चलेगा कि गर्मी आ गई है। तो रेशमा एक बच्ची है, क्या बोलती है कि जब हाट बाजारों में, घरों, यात्राओं में ककड़ी, खीरा, तरबूज, कुल्फी, लस्सी, शरबत, पंखा, कूलर, घड़े, सुराही की अगर मांग बढ़ जाए, मतलब लोग इसको खरीदना शुरू कर दे, तब समझिए कि गर्मी का मौसम क्या हो गया है, आ गया है। और क्या करें कि होली के बाद से ही गर्मी पड़नी क्या हो जाती है, शुरू हो जाती है, जो कि कब तक चलती है, जून तक चलती है। और इस दौरान क्या होता है कि जब गर्मी का मौसम होता है तो इसमें क्या होता है कि धूल भरी तेज हवाएं और आंधियां चलती है, जिसे क्या कहते हैं, लू कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, लू। लू मतलब आप अभी अभी कुछ महीने पहले, मतलब कुछ क्या बोलते हैं, पंद्रह बीस दिन या फिर एक महीने बाद आप देखिएगा, मतलब जब अप्रैल और मई आने आने तक क्या हो जाएगा कि यहाँ पे बहुत गर्म हवाएं चलती है बहुत तेजी से। उस हवा को क्या बोलते हैं बच्चों? लू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लू। कभी-कभी हल्की वर्षा भी हो जाती है। और अगर औसत तापमान देखा जाए तो 30 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है औसत तापमान। अब औसत तापमान का मतलब क्या हुआ? औसत तापमान कहने का मतलब क्या हुआ कि दिन के समय में यानी कि 24 घंटे में अगर बात करें औसत तापमान कैसे निकाला जाता है तो इसको समझते हैं। देखो दिन 24 घंटे में, 24 घंटे में क्या होगा? दिन और रात दोनों होगा। तो देखो एक दिन में यानी कि 24 घंटे में एक दो समय ऐसा आता है कि एक, एक टाइम ऐसा आएगा जब टेम्परेचर जो होगा वो सबसे हाई होगा, मतलब सबसे ज्यादा होगा, और एक टाइम ऐसा आता है जो जब टेम्परेचर सबसे कम होगा। 24 घंटे में ये स्थिति एक बार होती है क्या कि एक बार ऐसा आएगा कि स-, सबसे ज्यादा टेम्परेचर होगा, मतलब तापमान होगा, गर्मी होगा, और एक बार ऐसा टाइ-, टाइम आएगा 24 घंटे के अंदर कि सबसे कम तापमान होगा। और इन दोनों को मान लीजिए, अ, मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तौर पे लें कि जून का दिन है, ठीक है, जून के महीने में एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं, तो मान लीजिए 24 घंटे के अंदर जो सबसे मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया वो कितना है? 42 डिग्री सेल्सियस। कितना है बच्चों? 42 डिग्री सेल्सियस। और सबसे कम तापमान अगर देखा गया तो यहाँ पे देखा गया 22 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 22 डिग्री सेल्सियस। और ये सबसे ज्यादा तापमान कब होगा और सबसे कम तापमान कब होगा? तो देखो हम लोगों के लिए जो गर्मी का सोर्स है वो कौन है? सूर्य है। तो सूर्य कब निकलता है? दिन में निकलता है। तो जाहिर सी बात है कि सबसे जो ज्यादा तापमान होगा, मतलब गर्मी बढ़ेगी तो कब बढ़ेगी? दिन में। तो दोपहर का जो समय होता है, दोपहर का जो टाइम होता है, मतलब 1 या 2 बजे का जो टाइम होता है, उसमें जो मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाता है। तो अगर सोच करके देखो कि 24 घंटे के अंदर 2 बजे क्या हुआ है कि टेम्परेचर जो है वो कितना हो गया है, 42 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। वही अगर रात जब शाम होगा, सूर्य अस्त हो जाएगा, तब क्या होगा, टेम्परेचर धीरे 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 क्या होता है, कम होता है। और रात के समय में हम लोग देखते हैं कि गर्मी के दिनों में हम लोग देखते हैं कि दोपहर के समय में सबसे ज़्यादा गर्मी लगता है। वही जब जैसे जैसे शाम होते जाता है, रात होता है, तो तापमान जो होता है वो क्या होता है, कम होते जाता है। और सुबह का जो टाइम पीरियड, टाइम जो होता है, यानी कि 3 से 4 बजे का जो टाइम होता है, उस समय सबसे कम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाता है। तो अगर मान लीजिए कि 24 घंटे में एक, एक टाइम ऐसा है जब दोपहर के समय में 42 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और रात के समय में 3-4 बजे 22 डिग्री सेल्सियस, टेम्परेचर कम होते होते कितना पहुंच गया, 22 डिग्री। तो 42 और 22 को ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, 2 2 4, 4 और 2 6, ठीक है। और इसको 2 से डिवाइड कर दो, यानी कि दो, दो टेम्परेचर को लिए थे, एक ये हो गया एक ये हो गया, तो जितना जो यहाँ पे नंबर आता है उसको उतने से डिवाइड करते हैं। तो 42 और 22 को ऐड किए 64, और 64 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 32 डिग्री। तो ये इसका क्या कहलाएगा, उस दिन का एवरेज टेम्परेचर कहलाएगा। क्या कहलाएगा बच्चों, उस दिन का औसत तापमान कहलाएगा। तो गर्मियों के दिनों में क्या होता है कि इसका औसत तापमान कितना रहता है, 30 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। जबकि गर्मी में तापमान जो है वो मैक्सिमम अगर देखा जाए तो 40 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है, 40 42 45 डिग्री भी चला जाता है। और जितना ज़्यादा डिग्री सेल्सियस रहेगा उतना गर्मी होगा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। वही अगर बात कर ले वर्षा का मौसम मतलब बरसात का, तो इसमें क्या होता है कि गुरुजी ने पुनः पूछा कि वर्षा ऋतु कब आती है और इस समय क्या-क्या करते हैं हम लोग। तो महेश एक बच्चा है, क्या बोलता है कि यह मौसम जून के तीसरे सप्ताह से शुरू हो जाता है, जिसमें जिससे अक्टूबर तक बारिश होती है और बरसात का पानी खेतों, नालों, गड्ढों में भर जाता है, नदियों में उफान आ जाता है, किसान खरीफ फसल बोने लगते हैं। और खरीफ फसल में कौन सा फसल आता है हमने आपको पढ़ाया है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि खरीफ फसल में कौन कौन से फसलों की बुआई की जाती है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। आगे देखते हैं तो क्या करें कि दक्षिण बिहार में किसान धान के बिचड़े तैयार करके रोपते हैं और इन दिनों कुदाल, खंती, ट्रैक्टर, बैल, भैंस, प्लास्टिक के जूते, छाता इत्यादि का उपयोग बढ़ जाता है। इन दिनों में ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाएं भी खेती के कामों में पर्याप्त उनको रोजगार मिलता है और नेपाल की तराई में पहाड़ी से तेजी से गिरने वाली जो बाद मतलब नदियां हैं वो अपने साथ बड़ी मात्रा में मिट्टी एवं कंकड़ पत्थर लाती है, जो नदियों के तल में जमा हो जाते हैं। इसके कारण नदियों के बाढ़ का पानी आसपास के इलाकों में फैल जाता है। तो रोहित बोला कि अपने राज्य में बाढ़ भी तो खूब आती है। गुरुजी ने बताया कि बाढ़ मूल स्रोत, बाढ़ का जो मूल स्रोत है वो कौन है? गंडक, बागमती, कमला, बकैया, करेह, महानंदा, कोसी इत्यादि नदियां हैं, जिनका उद्गम ने कहाँ पे है? नेपाल में। अब बात आती है बच्चों की उद्गम। उद्गम कहने का मतलब क्या हुआ? उद्गम का मतलब क्या होता है? तो उद्गम का मतलब होता है बच्चों जहां से नदियां निकलती है उस स्थान को क्या बोलते हैं? उद्गम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उस स्थान को क्या बोलते हैं? उद्गम बोलते हैं, ठीक है। तो इसका उद्गम मतलब बिहार से, मतलब बहुत सारी ऐसी नदियां हैं जो बिहार से गुजरती है, उसका उद्गम कहाँ पे है? नेपाल में। और नेपाल में क्यों है? क्योंकि नेपाल जो है वो हिमालय कहाँ से होकर के गुजरता है? नेपाल से होकर के गुजरता है। तो हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी जो नदियां वो कहाँ पहाड़ों से निकलती है। तो और पहाड़ी इलाका कौन है? नेपाल। तो नेपाल से बहुत सारी नदियां निकलती है, जैसे कौन हो गया? गंडक हो गया, बागमती हो गया, कमला हो गया, बकैया, करेह, महानंदा, कोसी नदियां हैं जो कहाँ से इनका उद्गम स्थल कहाँ पे है? नेपाल में है। और क्या करें कि सुपौल से दक्षिण सहरसा जिले तक लगभग 110 किलोमीटर तक का पूर्वी बांध और मधुबनी से दक्षिण खगड़िया तक 90 किलोमीटर तक के पश्चिमी बांध के बीच लगभग 10 किलोमीटर की चौड़ाई वाली क्षेत्रों के लोग लगभग वर्ष में लगभग तीन से चार महीने दोहरी जिंदगी जीते हैं। अब ये दोहरी जिंदगी कहने का मतलब क्या होगा? यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिखाई दे रहा होगा जिसमें कुछ लोग जो है वो छोटे-मोटे टेंट बना करके इसमें निवास कर रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इनके ये इनका जो घर है वहाँ पे क्या हो गया है, नदी का जो पानी है, बाढ़ का पानी है वो घुस गया है। तो पानी में तो ये लोग रहेंगे नहीं, तो अपनी जान बचाने के लिए क्या करते हैं, दूसरे हिस्से ऊंचे स्थानों पर चले जाते हैं। अब देखो क्या करें कि गुरु जी बोले कि पिछले दिनों मेरी भेंट सहरसा जिले की एक किसान से हुई थी। बातचीत के क्रम में उन्होंने उसने बताया कि पूर्वी बांध से पश्चिमी बांध के बीच लगभग 1100 वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोग लगभग चार महीने तक विस्थापित जिंदगी जीते हैं। विस्थापित करने का मतलब क्या हुआ कि एक जगह पे आप रह रहे हैं, वहां से छोड़ करके कहीं दूसरे जगह चले जाइए, तो वो जो प्रोसेस है ये क्या कहलाता है? विस्थापन कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? विस्थापन कहलाता है।
तो ये बताएं कि सहरसा के जो रहने वाले लोग थे वो क्या बताते हैं कि एक किसान थे जो गुरु जी से बात कर रहे थे, तो बता रहे थे कि यहाँ के रहने वाले जो लोग हैं वो क्या करते हैं, चार महीने तक लगभग विस्थापित जिंदगी जीते हैं। और ऐसा बरसात के दिनों में होता है। और ऐसा कब होता है? बरसात के दिनों में। लोग बाढ़ की संभावना संभावना जान के तटबंधों और अस्परों पर रहने वाले रहने चले आते हैं। वे फूस और प्लास्टिक के काम चलाऊ छत या और दीवार बनाकर रहते हैं। सबसे पहले अपने मवेशियों को ऊंचे स्थानों पर पहुंचाकर उन्हें सुरक्षित रहते हैं। मवेशी कहने का मतलब क्या हुआ? मवेशी मवेशी मतलब हुआ जानवर, ठीक है। उसके बाद क्या करा है कि घरों को छोड़कर तटबंधों पर जाने से पहले खेती में मनीजर के बीज छींट देते हैं। बाद में बाढ़ का पानी उतरने पर मनीजर के पौधे डंठल के रूप में तैयार हो जाते हैं जो जलावन के काम आते हैं, ठीक है। अब इस तरीके से देखें तो तटबंधों पर रहते हुए मवेशियों, तटबंधों पर जब ये लोग रहते हुए मवेशियों की दूधों की बिक्री, बचा कर रखे गए अनाज, मछली पकड़ना और सरकारी सहायता पर निर्भर हो जाते हैं। ये अपने गांवों एवं खेतों को पानी में डूबते देख, देखते रहते हैं और बाढ़ में घिरे गांवों में अपने घरों को देखने के लिए इनके आसपास अपनी नाव होती है जिसके मदद से वे घर की देखरेख करते हैं या काम की चीज़ें ले आते हैं। नावें सरकारी सहायता से भी उपलब्ध होती हैं और पानी उतरते ही वापस ये लोग क्या चले जाते हैं, अपने गाँव चले जाते हैं। और बाढ़ द्वारा लाई गई बलुआही मिट्टी में परवल, ककड़ी, मिश्री कंद जिसको क्या बोलते हैं, अरहुआ बोलते हैं, और क्या बोला है कि तरबूज और दोमट मिट्टी में मक्का, दलहन, गेहूं आदि की फसलें उपजाते हैं। और अगले आठ महीने के लिए फिर ये गृहस्थी जमाते हैं, क्योंकि अगले पुनः चार महीने बाढ़ की विभीषिका झेलने को तैयार रहना होता है, ठीक है। अब देखो आगे हमें क्या पढ़ना है, लेकिन क्या यह बरसात पूरे राज्य में समान रूप से होती है? अब एक प्रश्न उठता है कि अच्छा जो बिहार, उत्तरी बिहार है वहाँ पे तो बारिश का पानी बहुत ज़बरदस्त होता है, मतलब बाढ़ बाढ़ जो है वो भयंकर रूप से आता है, लेकिन क्या ये पूरे बिहार में ऐसा होता है, समान रूप से होता है? एक समय कहीं बाढ़ आ जाती है तो कहीं खेतों में पानी नहीं रुकता है, कहीं अब देखो क्या होता है कि कहीं कई किलोमीटर तक जल ही जल नजर आता है और यह जल जो है वो लगभग चार महीने तक खेतों में जमा रहता है। अब सोचो कि बरसात के मौसम में प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में जनजीवन पर क्या असर पड़ता है। तो आपको बता दें कि उत्तर बिहार में सबसे ज़्यादा बाढ़ आता है, दक्षिणी बिहार जो है वो वहाँ पे आ, मतलब ऐसा इस तरीके का बाढ़ नहीं आता है और पानी के यहाँ पे ज़्यादातर देखा जाए तो कभी-कभी सुखाड़ भी पड़ जाता है। जबकि बिहार हमारा एक ऐसा राज्य है जहाँ पे इसके उत्तरी हिस्से में बहुत भयंकर बाढ़ आता है, मतलब पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है, और जो दक्षिणी बिहार है यहाँ पे सुखाड़ पड़ जाता है, सुखाड़ मतलब पानी की कमी हो जाती है। तो इस तरीके का हमारा बिहार है, ठीक है। अब देखो आगे हमें पढ़ना है, आगे हमें पढ़ना है बच्चों टाल क्षेत्र के बारे में। किसके बारे में पढ़ना है? टाल क्षेत्र के बारे में। तो टाल क्षेत्र के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पे मेरे न्यू हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।